इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Gempower 200 injection is used in the treatment of non-small cell lung cancer, breast cancer, pancreatic cancer, urinary bladder cancer and ovarian cancer Gempower 200 injection is given as an injection by a qualified medical professional आपका डॉक्टर निर्ने लेगा कि आवश्यक खुराक क्या है और आपको कितनी बार इसे लेने की जरूरत है यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका इलाज किस स्थिती के लिए चल रहा है और यह समय समय पर बदल सकता है आपको इसे ठीक वैसे लेना चाहिए जैसा आपके डॉक्टर ने बताया हो इसे गलत तरीके से या अधिक मात्रा में लेने से बहुत गंभीर साइड इफेक्ट हो सकते हैं आपको दवा के फायदे दिखने या महसूस होने में कई हफ़ते या महीने लग सकते हैं लेकिन जब तक आपका डॉक्टर न कहे इसे लेना बंद न करें इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, भूक में कमी, बाल जढ़ना और ब्लड प्लेटलेट्स कम होना शामिल है यह दवा आपके खून में ब्लड सेल यानि की रेड ब्लड और वाइड ब्लड सेल में कमी की संख्या को कम कर सकती है जिससे इंफेक्शन की समविधन शीर्ता बढ़ जाती है हॉट लिवर और ब्लड यूरिक एसिड लेवल के साथ अपने ब्लड सेल को चेक करने के लिए नियमिद ब्लड टेस्ट की आवशक्ता होती है इसे लेने से पहले अगर आपको हरदे, रोग, लिवर या किड्नी से समबंधित कोई समस्या है या आप किसी इंफेक्शन के इलाज के लिए कोई दवा ले रही हैं तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं कई अन्य दवाएं इस दवा को प्रभावित कर सकती है या इससे प्रभावित हो सकती है इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप इस्तेमाल कर रही हैं गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा को लेने का सुझाव नहीं दिया जाता है। प्रेगनेंसी से बचने के लिए इलाज के दौरान पुरुषों और महिलाओं दोनों द्वारा प्रभावी गर्भ निरोधक का इस्तेमाल करना जरूरी है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। झाल झाल